हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका टेस्ट इन Kitchen24 में। आज आपके लिए लाई हूँ मैं एक नई recipe. तो आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और हेल्दी अचार। तो ये हमने बनाया है हरे लहसुन का अचार, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। अगर आप भी अलग-अलग तरह के अचार बनाने के शौकीन हैं, खाने के शौकीन हैं, तो आप हरे लहसुन का अचार ट्राई करिएगा। हेल्दी recipe एकदम, तो highcholesterol में भी आप इसे खा सकते हैं आराम से। तो इसके लिए मैंने 250 ग्राम हरा लहसुन ले लिया है। तो ये इस तरह का आता है। तो ये मुझे मिल गया था Market में, तो मैंने ले लिया इस बार। और इसको हम, ये जो वाइट पार्ट है, इसको काट लेंगे। तो पहले मैंने लहसुन को अच्छे से धो लिया है। जैसा हरा प्याज होता है ना, तो आगे इसके बिल्कुल वैसा ही होता है। तो उसको काट दिया है पूरा अच्छे से साफ़ कर कर, और 2-3 बार धोकर मैंने इसको अच्छे से कपड़े पे फैला दिया था, किचन टॉवल पे, ताकि ये अच्छे से सूख जाए पूरे पत्ते। सूखने के बाद में ये वाइट पार्ट मैंने अलग हटा दिया है लहसुन वाला, और जो ग्रीन पत्तियां हैं इसकी, उसको हम एक-एक इंच लंबा काट देंगे। तो इतना बड़ा, आप चाहें तो इससे भी बड़ा काट सकते हैं। और 5-6 मैंने हरी मिर्च ले ली है। आप ज़्यादा चटपटा चाह रहे हैं तो हरी मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। तो ये सामान मैंने काट के साइड में रख लिया है। अब हम अचार का मसाला तैयार करेंगे। तो 1 चम्मच मैंने जीरा ले लिया है, बड़ा चम्मच से लें, टेबल स्पून से। 1 टेबल स्पून जीरा, 1 टेबल स्पून हम सौंफ ले लेंगे, 1 टेबल स्पून हमने सरसों ली है, पीली सरसों जो आती है। अगर ये नहीं है तो आप राई डाल सकते हैं। और आधा चम्मच मैंने मेथी दाना लिया है। इसको बस 1-2 मिनट भूनेंगे ताकि ये थोड़ा सा करारा हो जाए और ये आसानी से पिस जाए। बहुत ज़्यादा नहीं सेकना है, गैस का फ्लेम लो रखें, क्योंकि राई जो है, राई का कड़वापन आएगा फिर टेस्ट, और मेथी दाना भी ज़्यादा कड़वा लगेगा। तो बस हल्का सा रोस्ट करना है। उसे हमने पैन से निकाल लिया है। सेम कढ़ाई में हमने आधा कप सरसों का तेल डाला है। तो सरसों के तेल को हम पहले अच्छे से गर्म कर लेंगे। और ये जो हमने मसाला पीसा था, अचार का मसाला तैयार किया था, उसको मैंने दरदरा पीस लिया है। तो पल्स मोड पे आप इसे पीस लें। और हम हरी मिर्ची जो है, हरी मिर्ची और लहसुन का वाइट पार्ट, उसको हम पीस लेंगे। तो ये भी मैंने पल्स मोड पे पीसा है, दरदरा पीसना है। आप चाहें तो इसको इमाम दस्ते में कूट लें या फिर जो चॉपर आता है उसमें चॉप कर लें। तो इसको मैंने पल्स मोड पे थोड़ी देर के लिए करा, तो ये देखिए इस तरह से दरदरा पिस गया है। तो इसी तरह से हमको पीसना है, इसको पेस्ट नहीं तैयार करना है। हरी मिर्च और लहसुन का वाइट पार्ट हमने दरदरा पीस लिया है। तो इसको भी हम निकाल लेंगे एक बर्तन में। अब ये देखिए कढ़ाई में सरसों का तेल हमने गरम करने रखा था, वो अच्छे से गर्म हो गया था। फिर मैंने गैस बंद कर दिया है। जब नॉर्मल टेम्परेचर पे हो तेल, तब उसमें हम आधा चम्मच हींग डाल देंगे और आधा चम्मच मैंने कलौंजी डाली है। तो कलौंजी को इसलिए नहीं पीसते हैं क्योंकि फिर उसका ज़्यादा कड़वा टेस्ट आता है। तो कलौंजी को आप साबुत ही डालें इस तरह से। फिर आधा चम्मच मैंने हल्दी, 1 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और 1 चम्मच धनिया पाउडर तेल में डाल दिया है। तो तेल मीडियम पर है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है, नहीं तो ये मसाले जल जाते हैं। तो मसाले डालने के बाद में आधा मिनट हम फ्राई करेंगे, उसके बाद में वो हरा लहसुन हम इसमें डाल देंगे।
तो मसालों को ज़्यादा फ्राई ना करें, नहीं तो जल जाएगा मसाला तेल में। और गैस का फ्लेम मीडियम पर रखें आप। अब ये हमने लहसुन डाल दिया है। अब इसमें हम हरी मिर्च और वाइट लहसुन जो हमने पीसा था वो ऐड कर देंगे। अब इसको करीब हम दो तीन मिनट तक फ्राई करेंगे। तो हम इसे फ्राई करते वक्त ही इसमें हमने जो अचार का मसाला बनाया था ना, वो भी हम डाल देंगे, ताकि मसाला भी जो लहसुन में है वो अच्छे से बैठ जाए, मिर्च में भी। अगर हरा लहसुन नहीं है तो आप सेम ये जो लहसुन की कलियाँ आती है वैसा ही उसी का अचार बना सकते हैं। हरे लहसुन की जगह पे लहसुन की कलियाँ ले लें आप और उसको साबुत रखें कलियों को, लहसुन की कलियों को, और उसका अचार बना लें। तो ये देखिए अब हमने डाल दिया है इसमें अचार का मसाला और मसाला डालने के बाद भी हमने इसे फ्राई किया है। तो करीब दो मिनट हो गए थे फ्राई करते वक्त। अब इसमें मैंने अमचूर डाला है, तो करीब डेढ़ चम्मच मैंने अमचूर डाला है। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो अमचूर की क्वांटिटी बढ़ा दें और बाकी सब मसालों की भी। तो ये देखिए करीब तीन मिनट हो गए हैं इसे फ्राई करते वक्त। अब इसमें हम नमक डालेंगे। तो नमक हमने स्टार्टिंग में इसलिए नहीं डाला था कि ये जो सब्जियां हैं वो पानी छोड़ देती हैं, तो इसीलिए हमने शुरू में नहीं डाला नमक। तो पहले थोड़ा हम फ्राई कर लेंगे लहसुन को, वो थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा, उसके बाद हम लास्ट में नमक डालेंगे। अब गैस का फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया है और ये लहसुन का अचार बनकर तैयार है। तो इसे आप किसी भी बॉटल में पैक करके रख लें। अगर आपने ज़्यादा क्वांटिटी में बनाया है, ज़्यादा लंबे टाइम के लिए रखना चाह रहे हैं ना, तो ये जैसे मैंने बॉटल ली है कांच की, तो इसमें पहले आप सरसों का तेल डाल दें, थोड़ा सा कच्चा तेल डालें, पका हुआ नहीं, तो उसको चारों तरफ बॉटल के लगा दें और उसके बाद ये अचार डाल दें। तो मैंने थोड़ा ही क्वांटिटी में बनाया है, तो मैंने इसमें ज़्यादा अचार में तेल नहीं डाला है। अगर तेल कम हो, आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो अलग से सरसों का तेल आप इसमें थोड़ा और डालें। तेल जितना ऊपर होगा ना अचार के, तो अचार की लाइफ उतनी ही ज़्यादा होगी, ख़राब नहीं होगा अचार। और आप इसको चाहें तो पूरी पराठे के साथ खाएं, रोटी के साथ खाएं, दाल चावल के साथ खाएं या रोटी सब्ज़ी के साथ। वाकई बहुत स्वादिष्ट अचार है ये, बहुत हेल्दी और बहुत ही टेस्टी recipe है। हरा लहसुन नहीं मिल रहा है तो आप सेम लहसुन और हरी मिर्च का अचार बना सकते हैं, तो आप उसे भी बनाकर रख लें। साल भर तक ये अचार बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। ज़्यादा लंबे टाइम के लिए रख रहे हैं तो आप अचार में तेल ज़्यादा डाल दें। तो कमेंट्स में बताइएगा ज़रूर कैसी लगी recipe. वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।